साथ कore 8 wars., तुससेझी दह रहे हो तक्त पंज़ाब। मने सुकविंदर सीनिग्नुदूर। मेरे स क्विंदरं को आयर मेरे कि अले संहकाका ऐए। सरदार गूर्टेज सिंग्ञें जी मोजूदूर। अब्सीनराली स्वाल, पंठक जली सियासत है, उस दे अबार दी गालों दी है कि ओ द्वारा फेर पंजाब दी सत्ता ते कि में काबस होगे। उजरिया अनदपुर साब दे मते नू दस्या जा रहे है जगमीद सिंग ब्राड जिना नू पिछले दिने काली दाल चो कड़े आ गया उना ने भी जथदार साब नू मिलके चूंदा कुमेटी दी रिपोर्ट दे स्पाक्ड़ू रख्या के इस नू कौमी एजंडा बनाया ता काली दल मुडसुर जीत हो सकदा अमर्तपाल सिंग भी कई वार की हर रोज दी तरह मतलब क्यों अपने जिकर कर दे में अपने पाश्णा दे वेचे के सानू नदपुर करे वड़ना पैना मुझूदा समय दे विच मेरा स्वाल है के अज दे सियासी हलाद दे विच अनंदपुर साथ दे मते दी की रेलेवेंस हा जदो क्या जंदा है के एदे नाल सिखा दे की नहीं बलके समुच्चे पंजाब दे मसले हाल हुंदे दे सुखविंदर जी एहे बहुत अच्छी गाल हुई है बहुत अच्छी डिवेलिम्मेंट हुई है के जड़ा एस अनंदपुर साथ दे मते दे थे थोड़ा त्याहन लोकां दा क्या है एस दी बड़ी रोचक कहानी है उन्नी सो चैट दे विच अकालिया ने पंजाबी सूब जी आनंदपुर साथ दे मते दी गल की थी के जी अनंदपुर साथ दा मता इसे होना चाहिद है लागू होना चाहिद है तांके दूसरे एक फैडरल स्रक्चर जड़ा हैगा इसनों कायम रख्या जा सके उन्ना एक सिखांदे बर्खलाव पर जुड़िस सी के इंदर दी वेड़ा सब्तों पहला सुबा हिंदोस्तान दे विच्छ नागू होन तों पहला उनी सो जिस वरे कॉंस्टुशन बन चुकी सी लेकर आजे ताहियों हो चबी जनुरीन लागू होनी सी उस तों पहला इना ने अकालियां दी सरकार इते पैपसु दे विच्छ डिसमिस की थी और उस दी जगह इना ने मैनुवर करके थे एक हिंदू चीव नेसर ल्याउन दी कोशिश की थी और ल्यांदा भी तो एक प्रजुडिस चली आ रही थी ताह एसनु इना ने फिर देख्या पन्याभी सुपे दे विच भी ये चल दी आई जाबी सुपर बढ़ं तो बाग जेसे विच बहुत सारे वड़े-वड़े उसमरे लीडिर पड़े लिखे लोग सान। जिसतेरा है अपने जेगमीध सिंही पेदा जी वी इस दे मेंबर सान। सदार गूमीध सींह। ते ड़ुट्र पागध सिंही ए अपने बड़े डॉक्टर भी सी मेडिकल डॉक्टर सा वक्ता संग पे बड़े पढ़न लिखनवाले बंदे संग इस तना आठ नाओं दास बंद्यां नीक कमेटी बनाई गई जिसने विच सदार कपूर सिंग वी संग नू क्या गया कि तुसी इस कमेटी दा जड़ा मता जड़ा संग चाहिए ओ तुसी ड्राफ्ट कर दे हो क्योंक सदार कपूर सिंग दे हाथ दा लिखा हुआ है और एस किदाव दे विच में इसनों चाहते हुए है तो एस मते दे विच की सिगा एस मते तो नू समझन वास्ते सानू थोड़ा जाए थ्यासने विच पिशान जाना पेंद है जिस वड़े उननी सो च्याड़ी दे विच ए चल रहा सी हिंदुस्तान अजाद हो जा है और कैबिनेट मिशन पर प्रपोजल कें दिया उसनों केबिनेट मिशन दा एक उनना ने उननी सो चाड़ी दे विच एक रेजलूशन पास की ती ओसी आ हैगा तो कैबिनेट मिशन दा प्रपोजल के ग्यानी करतार सिंग दी कौपी आए मेरे कोड़े किसे वड़े आ गई क्योंके ग्यानी जी बड़े साड़े सोने आगूसन और बड़े इमांदर इंसान सानी इस करके उनना दे हात लगी है इसनों मैं बड़ा समार के रख्या हुआ है ते एस दे विच एस ही किस स्टेट्स नों अटॉनमी दिती जाए खुद मुश्यार दिती जाए स्टेट्स आध गी हैं उनननों पोट्रेक्टक्त करन वास्ते महफूस किते जान ओ कल्च्र और उननांनों महफूस रखन वास्ते अर्रेंजमेंट की कि जावे इए कॉंसिटूश्णल और जड़ा इंदरस्तों उन्दा सम्दान होँए या आइन होई ववए वव आदरल होई अंग्रेजना ने सानु पर्पोस कीता सी के तुसी एस्टरली कॉंस्टिशन बना लो वो खारे इना ने रद करती खास तोर ते हिंदु आने क्योंके हिंदु ने सी चांदे के मुस्लमान पाकिस्तान दे विच रहन इस दे बारे साधे को लेखन बहुत ज्यादा एबिडेंस आगया है के उसनु पाकिस्तान नू उनीस सो पैंटी तो ही इना निसला करनी सी पाकिस्तान नो इत्थों कड़ेनें, मुस्लमाना नो इत्थों कड़ेनें ते बाद रीच्छ सी हिंदु राज इत्र स्तावत करनें ते ओदों तो यह तैय हो गया सी ता ए ए एस ते जड़ी फैडरल किसम दा स्क्रॉक्चर ते सुबियां की खुद मक्तियारी इननों पौंदी नहीं सी एस करके इनने रिजेक्ट करता जे पाकस्तान दे ते हिंदुस्ताहन बनाउन गा इननने रख लिया मसला जिला सिगा ए एस नू चंगी तरह नाल इननने अपना अजेंडा बना लिया और जड़ी फंडेमेंटल रेजनुशन पार्लिमेंट दी कॉंस्ट्यूशन कॉंस्ट्यूंट एसेंब्ली दी दे विच कीती गई सी दाखलत उस दे विच भी एही सी के फैटल स्ट्रक्चर होएगा लोकां दे अदकार होंगे और जड़े कल्चर होंगे सारे मेफूज होंगे ते अटानमी दिती जाएगी सारे नू एस सारा कुछ हो दे विच मजूद सी और जड़ी कॉंस्ट्यूशन दी पहले ड्राफ्ट पढ़ी ओदे विच भी मजूद सी लेकिन उसनों बाद इसनों मुकर गए ते फेर इना ने सारा कुछ ही उटा दिता एक है के सिखा था बड़े अगांवदू होंगे बड़े लिखी कौम है एता एते हर्ग हाल दे की एक बड़ाई कि विच आए भी करऊच दे विचे शारे सि幸ी सर्फसेण दे विचेह भड़े बड़ बाला है की लिग दो कोई ध्यक्ताने हिंदुस्तान दी अ कि एक है कि लिग इन ने साथा भू राद करता जड़ा एक है एक रहांचमेंथमेंटल होंग्रे जड़ेले उसनों हे गवर्नर राज लाके टादेने। तां फेर अकालिया ने ए अनांदपूर साफ दा मता लेंदा। कोई नूक्स नी सी बड़ी सोणी रैजलूशन सी और लेकन एहे अकालिया नूँ उन्नी सो तो तो दे गवर्किंग कमेटी तां भी मता रखी रखिया ते उस देए ऊट़्े कोई एक्षन नी लिया। विच जिदो इनना दी सिरकार मुड़के आई और नाद मिलके जड़ेक जनता दालवाडे सान। ता फेर इनना ने एस दे उत्ते रीलुक कीता किस तरा नादेनु अटाप्ट करिये। मता सके और निजसे सिर्णimize मता सिर्ण शिरोंडी होनाय करता कियो जें। जैनना कि अणाता दालवाडे से भाली होना देखनान तूर मुड़के छेटत आप तूर नेसे समय wszyscy अधिये। इस सारय तो ठीका और इसने बर्खलब कोई अर्गुमेंट को नी संगी ताए उनना ने एक कमेटी बनाई जिसने विच एक जिस वीर सिंग अलू अलू अलिया सी, एक डॉक्टर सीगा अतर सिंग ते कॉम्रेड सुजीद सी, कॉम्रेड सुजीद ने ऐसा इसनों गेडाए ता इक क्रिमेटी दी मीटिंग ओस दी, मैं भी अटेंड कीती है, और मैं उठे गाले चल रही सी, के जी अनांदपुर साफ दी, जड़ी मते दे अधीना पां, अटॉनमी मंग दे हैं, सारे हिंदोस्तान वास्ते मंगो, मैं क्या पले हो लोको, हिंदोस्तान ने थेका देता है, जरूर उनना वास्ते बोल सकती हूं, जे कल नो कोई स्टेर उठके काएगा भी साथे दा कोई कल लेकिन इनना दिनाड, ते फिर तुसी की करोगे, लेकिन खेर इनना ने हो मते नो डाइलूड करना सी, और इनना ने उस दे उत्ते, पॉलिसी प्रोग्राम बना लिया, फिर तिलवंडी नो एने बादल ने अपने दाल्चों काड़ता और जिस तना जिगमीत नो कड़े हैं, ते ये तिलवंडी ने एक अपना अनन्दपूर साथा मता बना लिया, वो दे विच उस ने टेरिट्री जड़ी सी, सर्दार कपूर सिंह ने ता रखी सी, के पंजाबी बो पंजाबी बोल दाए, ते ये तिलवंडी ने ने तो एक होड़ा अपना मता बना लिया, एक इनन दा होगया, सदात कपूर सिंह ने ता होगया, एक तुरंडी दा होगया, ता जिदों इनने एजिटेशन शुरू की ती ता उस दे वेले, उस वेले रोड़ा पै गया, कि य अंदबूर साथ मताकेड है, और जान जान के लोकाने उस दे उस दे वेले करना शुरू करता, सुखदेव सिंह ने जड़े अपने पतरकार रंगे ते ट्रिब्यून दे, उनने एक ते ट्रिब्यून दे विच लिखिया भी, जिदी, उननने एक बड़ा लेख लिखिया, उ से लिखिया लेखिया, उस दे विचे लिखिया, उस दे विचे ट्रिब्यून दे विच लिखिया, उत थे मैं जिस विड़े असी भी कुछ थोड़ा बहुत है, सबंदत सी, गलबात वगएरा, मारी मोटी जड़ी, सदेनार भी कुछ किसे किसम दे चलते सन, ता एक वरी सवनों मत दी संज हैंघी, सवनों नहीं पेंदी, किans ग्री जड़ा मता है, मैं कही जी किसम दी सवनों समझ़ नहींपेंदी, एक टा के पंजाब पीच लीखिया हुए है, मैं क्यों ता ओरिजिनल टा अंग्रेजी दे विचे है, फ्र उनन नहीं किसम बड़ाaut coupling है, मैं कही तुसी एक क्लार्क लेके साड़े तेनसो रुपया लहेगा तो डिकलों मीने दा तौन सारा सुझा देगा लेकन फिर उस तों बाद मैं एक छोटा जा पैंफिलेट लिखिया ओवा पैंफिलेट है जी एस दे उते एस दे विच में सारे एमते देते ते इन दा काली दा पॉलि ते विच से ते सदार कुपूर सिंग ने क्या भी दुसी अपना नाना लिखो उन्हाने मेरा नान ट्रांस्लेट करके संस्क्रिट दे विच्छे आ लिखता बलेश्वर हरी बाल दा मतलब तेज इश्वर दा मतलब गुरू ते हरी दा मतलब सिंग एक सिनोनिमस हुंदे है हर सदार साब ने एस नो जस्टिफाई करन वास्ते एक किताब लिखी सी जड़ी किया सी उसे वड़े सिक स्टून्स फेडरिशन वोलनों चापी सी और मैं उस दा फॉर्वर्ड लिखा सी ओ किताब में हुन तुबारे चापिया ओ आ है जी इस ही अनानपुर साथा मता इस जड़ा मता है गा इस हिंदोस्तान दी जड़ी कॉंस्टिशन डवल्पमेंट उन्नी सो एक तों बाद होई है और उन्नी सो चैड़ी तक हुंदी रही है जिस तरह दी 370 आर्टिकल किश्मीर दे विच इना ने बनाया सी इस तरह दे कई सारे आर्टिकल नौर्थीस्ट वास्ते महराश्रा वास्ते करनाटका वास्ते इना ने उदे विच एड़ कीते हैं और उन्ना दा एही सारा अंशा है जो अनानपुर साथ दे मतेदा है जिस विले सजा साथ ने एक किताब लिखी सी उस विले सी इस दा एक नक्षा भी बनवाया स सी नक्षा बनवाया सी उस विले प्रफेसर गुर्देव सिंग उन्दे सी एथे हैड़ देपार्टमेंट आफ जोगरिफी उप हिंदोस्तान देवी सब्सक्तों वदीया कार्टोग्राफर सी उन्ना कोड़ों मैं बेंती करके उन्ना कोड़ों आर नक्षा बनवाया सिगा एक सी ओस किदाब देविच उदे नाल शापया एक जिस वड़े अजादी दी लड़ाई चल रही जिननन दी अजादी सी उन्ना दी कल कर रहे हैं लड़ाई चल रही छी थां ज्यानी करतार सिंग ने अपने मसरन दावानों किया कि तुसी सद्धी सिखा दी लिए एक स्टे बना के दियो सनु उसने आकदाब बना के जित्ती एस दे उते नक्षा बनाया के हिंदू सिख स्टेट वास्ते सिख हिंदू प्रोविंस इंद पंजाब इस दे वास्ते के से नने बिल्ड कीता एनने अपनी आटो बाग्राफी दे जिकर कीता है हैं अनक्षा अनंत्पूर साफ दे मत दी बेंग्राउंड. अच्छा इस विए प्रवमीद सिंह ड़ि आउटे अन्नी सो अठाटर बॉड नमिन में आये न जितके ऐ ऐमरिजरी भड़्यिन्सेजी लड़ाई उनने जिग्मीद देश्त्रोगा इस बनाफ्टा इसमरंगीं आन शवेल एस सब्गोड शर्दार बादल चीफ में साजन सब्गाइवाइन है, यि अन्ना ने ये बनाया कि दी एस ने पंदरा आगास्तन उन्हाने कुई प्रोग्राम बनाया सी के बादल नूँ पंदरा आगास्तन नूँ काडियां चंडियां दिखा मांगे क्योंकि ए सिख्वां दा पाकनी पूर रहा थे और अंदो कावल जा रहा है काहा इनने सार्याने मेरे कहलते इशारा सी बातल दा थे उनने मानने जाके उत्ते एक केस बनादा उस विले मैं ये देश्टरोदा केस बने अजिड़ा हूना आपि काल खीए ना भी ए आटिकल कॉंस्युश्टों जो ख़तम करो वस देदार्धे उत्ते इननने बनादा वो केस मेरे कोड़ा आगया होम दिपार्टमेंटे विचे नारों से तस्वीरां लगी है होई हैं सन मान ने बनाया कि इनने बर्चे लेके थे हमला करता जिस विड़े उसे परकाशिंग बादल दा कलगरिया सी प्रोग्राम थे इनने सारा डिस्राप्ट करता इनने तंबू प पाए गए सारा कुछ लिखिया हो दे विचे जिदो मेरे कोड़े आया मैं इजामन कीता था मैं देख्या होना दे अथां दे विचे तंबू दे हेट पोल लाग दे सी उसकोड़े ओ सन करपानना हो दे उनने छोटियां चोटियां जड़ियां अमरत तारी सेंग पांदे ओ देख्यां जड़ियां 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 ज वसी खिच के उखतर गई तर उन्हाने आके डिमॉंस्रेशन कीता है जिदों मैं चन्डा देखिया जिदा ना ने पेजिया वरे विच्छ नाड़ एविडिनस देखे ता उस दे बखिये उदे अधे हो इसनों अधे गईता हुए तो मतलब केरफूली ना उसनों आड़ कीता ह है जिदे पाड़न वाले हंदे हो तो मतलब कर दे हैं ते होर सारा काफी सारा एविडेंस एस दे बारे मैं जिदों एक्जामन कीता था ओ मैंनों लग गया भी है बिल्कुल गल्थ एविडेंस है मैं फिर उस दे उस तोना दा नोट लिखता ओधी मैं थोड़ी बात बनाई वो मिरे कोड़े अजवी ओस दी मेमरी रखन वास्ते दे ओ नोट बनालाया थी ओ मिरे कोड़े अजवी पिया है यह पंदरान आगास्त दी गाला 26 जन्वरी नूँ पर कार संग बादल ने अपने करे मीटिंग की थी जिदे विच प्रिंसिपल सेग्रेटरी आया थे एड़ प्रिंसिपल सेग्रेटरी इनन दा अपना शिवन जी सिंग मानते मैंनों भी बलाया थे मैं क्या जी मैंनू बादल ओपनिंग सेंटेंस एसी क्या जी बड़ी मुश्कल नाल एक एस बनाया थी गा एननने एक एस तनारा नोट लिखता हून देखो एदा की हो सगता है एमेस गिल ने नोट पड़िया और केंदा जी उनने तस्वीरां देखिया है और केंदा जी जड़ी इन गलना इसने लिखिया है सारिया ठीकन बाकी तुसी जो मर्जिया हो तुसी करो ते मैं किया जी देखो एक केस मासर तारा सिंग ते भी बनाया गया सी हिंदोस्तान दे विच बगावद दा केस जिज़े उते ही बनिया है कदे भी सिक्सेस्फुल नी होया ते थोड़ी खाम खादी बद्रामी होईगी पहला तो लोग कह रहे हैं भी तुसी गुरमीत सिंग नूं मारन दे जुम्मेवार हों क्योंकि तुसी उसनों पिगड़नी ती बड़ा सीनर लीडर सी जगमीत सिंग दा फादर ते तुसी उन फिरे बच्चे नूं ए एठारां स्तारां साल दा सिंगा उस वड़े या वी एक टी साल दा सी वर्किंग कमीटी दा मेंबर सी ते एस नूं तुसी एस दे दुरान मैं जगमीत नूं ते एर जड़े एक इन दे नाडव कील भी सान जो बात दे विच मैनू मैं जाने जेल दे विचे उथे कस्टिडी दे विच सान्य हवालाद दे विचे मैं जाके इननू मिलके आया मैं नू पुछया भी थवड़ा मकसद की या कुसी की ए बगावत करना चाहूनें एक एंदे जी नहीं है सानूं का सवदार कपूर सिंग वाली सिक होम लेंड जड समीद सिंग उसकों बाद चले गए बी इंदरा कोल बन गए औना दे कॉंग्रेस दे मेंबर बगरा फिर मिरना ता राप्ता टुट गया मिरना तकर की राप्ता सी मैं ता उत्ता ही मिलिया सी इननू थोड़ा जानता सी क्योंके सवदार कपूर सिंग दे कोल हों दे सन ते उन प्लिटिकल एम है मैं इसनू एक दिन दास तरीग नू साधी एक पहली प्रेस कॉंफंस सी अमर सर्दे विचे ते दास दिसंबर नू 89 मैं इसनू पुचया के मान तुसीं दसों मैं नू भी तुसी केड़े थोड़ा प्लिटिकल एम की है इसने क्या जी अफकॉर्स सर्दार इसनू पर में तो दस्तत कर दे मैं आई कन ओनली स्पोर्ट एन अन्पुर साफ रेजलुशन एंड नातिंग एल्स तुसी खालस्तान बनोने तुसी करो ते मैं ठड़ी जो वरों सेवा कर सदा कर देंगा लेकन ए अना एसनू लगदा भी एक साधा पर वेक देवा जामन है इसनू लगदा है और मानलिया उस्तों बाद पर जो कुछ चलिया है इसकताब दे विच और यह जो कुछ सारे डॉक्मेंट्स ए चपे हो यह हैंगे यह है कि कम्प्लीट कहाणी अनादपूर साथ रेजलिशन दी और अनादपूर साथ रेजलिशन जड़ी है यह पंजाब दे मसले दा कम्प्लीट हल है चाहे तो सी कोई एच हिंदू सिक नी इस सिर्फ सिक तरनू जा सिक कल्चर है उसनों महफूज करना दी गाल है और उस दे सारे हिंदोस्तान नो मान अचाहिएरा है क्योंके जे हिंदोस्तान ने तरकी करनी है तो अक्सर अखीर आके सिक फरफ से द उते घढ़ना पाएगा उसनों मिना धहीं आी तरकी नहीं खर सगदा उस दी हाए HA. У उसनों दे एस दे अषोल हों दे सिक तरम दे सियासित दे बार हिंदोस्तान तरकी नहीं कर सकता चाहिए सौ साल लगिया रहा है पिछले पांच हजार सालां दे विचे किते पहुंचे आज जापान देख रहे हैं कि एक हरीजन पाणी पी रहें दा एक किसे टैंक दे उत्तों तो उसनों गौदे पिशाब नाड को के पुवित्र कर दे हैं अनी इस उजाटपना इस इंदोस्तान दे विच है जड़ा के एस अनांदपुर साब दे मते दे नाड की ठीक हो सकता है साड़ी जड़ी पुजीशन है पंजाब दी ओ तहीं है महफूज हो सकती है ज़े अनांदपुर साब दे दे अमल होवे एक तो तक एस गल दी मैं तो नो एक तोड़े शायद पाट का नो इंटरस्टिंग लगे जी बिल्कुल मैं इसे करके स्वाल नहीं केता क्योंके बड़े इतिहासक पाक तरीका दे नाल जाहूर तरीके तुसी अपने किताबादे जरीए जो जो सामने रखे बहुत जरूरी सी ताके दर्शका ताके पूरी डिटेल्ड जानकारी पहुंची क्योंके अजे हर कोई उठके जदो अनांदपूर साब दे मते दी गाल कर दा ता ओपता होना चाहिए दे लोग करनों भी क्या आखर कर की या मेरे त्या आणची का सवाल आ रहा है तो अड़ी चाप्चा सुन देया के अनांदपूर साब दा मता कई बरी दुजी कम्यूनुटी दुजे पाईचारे नों जिमें तुसी क्या के हिंदू मुसलिम दी गालों दी है जाहूर जिनने भी फिरके पंजाब वेच रहने ने जा समाज रहने ने दलत समाज हो गया जाहूर उना दे विच्चे शाय दे गाल जांदी होनी जित्तक मेरा मनना है के जदो इन्वसी अनांदपूर साहब दी गाल कर देया तो उन्हों लगधा होना कि ए सिख्खा दे हाक वेचा थोड़ा जा इवी तस्यों कि पेली कलते हैं नाम नाद पूरसाव दा मता क्यों होग ही तस्यों तो दुझ्या एक हिंदू ते मुस्लिम पाइचारा जा दलत वर्क दी हिस्सेदारी विच किस स्टांग दी होगी जाओ ओकी एदे विच्छ सेफ रहेंगे क्योंकि अनसेफ होड़ी आज सुरक्या तो होड़ी गाल डार जिड़ाया और एक दे माद दे विच्छ उड़ू के फिर असी किते जावांगे इस बिल्कुल ठीक है थोड़ी गाल एस तरह दे खल्च से इना वनों फलाय जान देने सिखान दूं ते अनादपुर साफ दे मदेनों बदराम करने वास्ते इस दे पारे गाल होनी चाहिए है अनादपुर साफ दे विच होई सी दूसरी गाले यह है कि अनादपुर साफ दे विच एक नवी क्रांती आई सी सोडानस हो ने दे विच सारी मनुकता नूं एक करक्ती आई सी एस तो किसे नूँ की दर है क्सारी मुक्ता नू कठे करके थे खाल से खुड़ सिंग्म होया सी भी सुस्ट इस जिचाहरो है सारी मनुकता का नी मुक्ता से ब्डमा न ska क्ग्त्रा नू क훈 कातरा है असी राज कीता है 100 साले थे, तकरीबबन बंदा भादर तो लेके थे मिसलां दे टाइम तो अरणी सिंग दे अठाना सो अरण जाता घटो घट ए राज कीता है, एस राज दे विच कदे किसे हिंदू नूं, कदे किसे मुसल्मान नूं, कदे किसे और दूसरे नूं कोई तकली नहीं होई बलके सिक्ख इल्जाम ए लोंदे से भी ए रंजीन सिंग था है जारे दूसरे लोकानों ही नवाजी जन्दा आसानों तो पुझदा ही नहीं है अश्ते लड़न मर्न वास्ते फार्ज जर्नायली रखे होएं है तो ए एक हच्छा इननों चाड़ देना चाहिए है ए जीड़े अनांदपुर साहब है एक किस जीड़ा जामन है एक दसमेhm पाश्रा दी उस समाज दे समाज दा विजन जड़ा है गा दसमेश दा दसां गुरुआ और ग्रांक्साल दा ओस दा प्रतीक है जिसने सारे समाज दा हिंदुस्तान दा निकला सारी दं़या दे जिसने सारे समाजे वीचे तरिया नाम भराबरियां आनगिया ते उन नोग कटबर्णають उन्ह Aa इनों काट करना एक ख़तम करना है और उसनी जामनी खाल से ने अन्हें वास्टरेश लड़ना है तो इन्हों की फिक्र हा इसलिदा तो कर नहीं नहीं वनांट चाहिए लागत जो पुछेट नहीं कोई हो नाम के वह नहीं देता गया जहां कोई अमरिज सर्दा पता जाम खोड़ से पोर तेरदा जिकर का देता जदा जब खोड़र नानदपुर साम दे-मत्द भी जिकर प्यों किता गया मैं पुछ रहे थी के हिंदू मुसलिम के दलत पाइचारे दी ओपूमिका की होएगी इस मते दे अनुसार? देखो जिए इस मते दे मिच किसे कम्यूनिटी दा कोई गाल नी है सिर्फ सिख जड़ा कल्चर है उसमों महफूज करन दी गाल है और जड़ा सिख कल्चर है वो सारे अंदा सांजा कल्चर है एस गालनू के मंदे मेचे इस साड़ी दलतान था वसालिया एथे दलतान दी परसेंटेज एठती परसेंट है यूपी देवे चौमा परसेंट है जगत कल्यानकारी गुरू है जगत गुरू है उसने सारे अंदा फिकर कीता है और उसने सारे अंदे पले वास्ते बनाया है गुरु गरांट साथ न विदाँ अहान है ते जड़ा Sparkite विच समाल अब kidney घरी एकन जानी है और फाल जामनी है उस देवस्ते लड़ना मरना उसको महبूज रखना है किसे नो कोई इतराज नी होना चाहिए दा कोई चगडा नी होना चाहिए लेकन जे फिर भी किसे नो कोई इतराज है ता सदार कपूर सिंग ने बहुत लम्मी चोड़ी एस दी बैक्षिया कीती सी जड़ी कि मैं तुम दस्या भी किताब लिगी सी उना ने इस किताब नो मैं द इस दे विच्छ इड़ा सिवल मैटर्स दे विच्छ ओही कनून लागू हुएगा, सारे हिंदुस्तान दे लागू है. जड़ा के डेमोक्रेटिकली एलेक्टर गोर्मेंट कनून बनाओ धी है, ओही कनून इस दे लागू हुएगा. इस दे विच खर्चे दी केड़ी गाला है, उन तक सिखान दे बोल बाला होया, या जड़े जड़े परदेश दे विच भी एते आट साथ रियास्तान सान, ते उस तो पहला हम से खराई सीगा, ते किसे दे विच कोई दसे भी करें कोई तन किसे न तका होया, बलके एतों तक जड़े एक अंग्रेज स्टोरियन हैंगे, उन के बड़ी हरानी दी काल है, कि सिखानों टॉर्चर चेमबर दे विच जड़ा इसलामिक उस विड़े राज सी गा, जड़ा अपने आपनों इसलामिक राज केंदा सी मोगलां दा, या इनन दा अफगानां दा, उन नने टॉर चेमबर दे विच्छों निकड़ के एक गदी जड़े आए, राज गदी जड़े बैठे लिए, इननने किसे एक मुस्लमान तो भी कोई बड़ा नी लिया, उन एस तो बड़ा सुबूत उसी की दे सकते हैं किसे नूँ, और रंजीत सिंग केंदा सिगा, बई परमातमाने मे एक आख एस वास्ते दिती हैं तांके मैं सारे नूँ एक आख दिनाड़ देका, इस सिखी दा सूल है, इस वास्ते असी सिखी, गुरू सच्चे पादशा ने पर चलद कीती सी, कि सारे नूँ बराबर रखना है, सारे नी सेवा करनी हैं, और उस नूँ, खाल से नूँ सिर् एस वास्ते जूजन है, इस विच जे उननों कोई वॉलन्टियर फोर्स मिल दी है, हुम देखो इतियास दे विच शिवादी मराठादियां फोजा मेरे रही हैं, इनना दो पहला दूसरे थे राजे सी उननों यह फोजा मेरे रही हैं, लेकन मिसलां दे पीरियर तक रन्जी साल लड़ाई लड़न जा रहे हैं, जिड़े सहमत आंगे और रहो, जिड़े नहीं सहमत और इसो चले जाओ, अपने कार जाओ, जो करना करो, लेकन असी किसे नूँ, उदी मर्जी दे बरकलाप लड़ाई दे विच नी चोकना, जिसनों दशमेश दे खंडे दे उत्ते, ज साड़ी राणी है, माई जिंदा, वो भी एही गल कहन दी है, के कलंगी तार देखाल से होन मूरे, लड़ाई अंग्रेजां दे नाड़ा, कलंगी तार देखाल से होन मूरे, और अगे होर गरीब ना तकणेगी, जड़े रियाया, जड़ी सिरफ प्तन खां वासते नाड़ लिस्टने ही दिशन क्लगी होई है खाल से-दे खाल यह जी ऱिशन तरद दॉरल्दे गार करने तॉर कारती थास है बूर्धी अड़ी दे हेट रह रहे है ते आज देस ब्राबर नहीं समझ रहे देस पाणी ता कडसान दे प्रेश नगा उन्हों पसांद है तो पाहिए उन्हों थी कह सख क्याई है आग्वर्जी है लेकन यह graphics दे निजाम दे भीचिंहों कोई खतरा नहीं जी सर्दार सब इनू लेके ना होर भी बहुत सवाल कहीं आदे मना विचाजंद है कि खाल सा राजदी प्राप्ती दे लेई अनाद पुर साब दे मते नू लागू करवाण दे लेई सिक संगर्श कार देया जा फिर हुन तक जिनिया भी कुर्बानिया हुई या शाहाद्ता ह लोग डुले आओ सारा कुछ वाप पर चुकिया आया पर हुन तक भी ओ प्राप्ती जरी चाही दी सी ओ नहीं हुई उना मरतपाल सिंगोरी भी कहने देने से दे सपाश्ट दोर दे उते के मैं ए नहीं कहनदा के शहादता नहीं होन गिया शादता भी देनिया पैसक दिया न जदो इना मसलियां दी गालों दी है पर आज दे जमें मैं पुछया सी के हुन वोदी की एहमियत है ना पुर साब दे मते दी क्योंके जे हुन वी खून डोलना है हुन वी शहादता ही देनिया ने जमें कई कहा देने के एदू चंगा के तुसी पढ़ लेके उच्छे ओ दे आते पहुंचो ओथे पहुंच के अपने तरम दी जडिया ओ सिवा करो अपने तरम दी राखी लेका आर्ज करो उस पासे वालनों तो ना के शहादता थे उन्हें तो थोड़ा जे गुरेज करना चाहिदा है इस दुनियावी स्यानफ है जड़ी एक तरना ठीक है उच्छे उसे जिने ते मर्सी पहुंच जाओ उसी अपनी कौम दा काख नी कर सकड़ें उन्हें लोकानों चोर जड़े कि यह जड़ा गुरू दा मक्सदा है वो सारे संसारदा ताहले करनदा मक्सद थार थे जिस्दे विच जात पात दा खातमा हो जाए, जिस्दे विच सारे कोई पुखाना समय लंगर गुरूदा वरते, जिस्दे विच तेग दी रख्या होए सार्यानू, किसे दे विच्दे कोई पहना होए, तरह दा समाज वाड़ी डेमोक्रासी सर्जन दे दिकावल नहीं है, आज भी एक डेमोक्राशी तो अगान दे गाल है एक अगला ओंगी हैं जड़ियां संसार नूँ पंजा साल बाद समझाऊंगी हैं इस दे उस्ते जड़े बुद्धी जीवी हनगे स्याने लोग हनगे उननों अपना जोड लोना चाहिद है इसनों समझन वास्ते जड़ा अमरत पाल करिया है कि तुसी शीदियां दे ओंगी है देखो अनिया टाहिलाख बंदे ने शीदियां दे पिछले समयांदे मिचे ते तुसी किते करें हों तुसी उस्ते नारों ठले आगे तुसी उस्ते नहीं आए मैं कहना कि कोई शीदियां दे लोड नी तुसी सिर्फ दो टाहिए तो इमांदर बंदा लबलो जड़ा के जबे बड़ा होवे नौजवान होवे और दुश्मन दे जिननों जड़े सानू दुश्मन संझे न उनन दी आख दे चाक पागे गल करन जोगा होवे ड़े भी कोमा दे फैसले होंदे न जितकते भी कोमा दी किसमत कड़ जान दी है उत्य साधे लोग शाठी गल करनाहर होड कि उनकी होया है पिछले समया दे विच, बढ़ पनिया रोट कुछ नी बणना किस्तों इन दा साठी नुमाहंदगी मेरले है तुसी अपने कारपार ले हुँँ तुसी इना दे जड़े-जड़े साधे लीडर ले इन एस समय दे विच तुसी इना दे एक पर्टाल कार लो छोटी जी जिदुए प्रेटिकल पावर दे मिच आहिए इना दे कोड़े किनिक प्रॉपटी सी जी आज की ए ते तो नो पता लग जाएगा कि तो नो बेवकूप बनाया किसे ने तुसी अपनी इमानदार लीडरिशिप नहीं पैदा कर सके रंजी सिंग दा राज भी इसे वास्ते किया सी गा शाह मुहम्मन दा एक सरकार बाज एक सरदार बाज जो हूँ और सारे इंग्रेज़ां दा एक डिसिशन सी गा कि जे इन अजे कोड़े कावल लीडर हूंदा ते सानू एकदम वापस जाना पैना सी इंग्लेंड इन फ्रेक्ट मुदकी दी लड़ाई तों बाद अंग्रेज़ां ने अपने सारे कावज साड़ देते सी और गवर्णर जनरल जड़ा फिल्ड दे विच मजूद सी उसने नपोलियन दी वार दे जोसमों एक करपान मिली सी की थोड़े अवार्ड देता और दोते उसने ओ कर अपने मुदे नू देखे क्या थी बेटा कलकत्ता दो पहला जहाद लेला असी ता डुब गए सारे असी ता हर लड़ाई दे विच चलियांवाडी दी लड़ाई दे विच मुदकी दी लड़ाई दे विच सब्रामां दी लड़ाई दे विच हर लड़ाई दे विच असी कोड़े इमानदार लीडर्शिप नी सी, साड़ी लीडर्शिप दुश्मन दे नाड मिली होई सी, हुन उससे करके आज जिन पिट रहे हैं, इससे करके आज सफर कर रहे हैं, जड़ी एमर्जेंसी लड़ाई सी सिखाने लड़ी, और बाग भूबी लड़ी, लड़नी सी, साड़ी मसले हल करो शी, साड़ी हमायत कर दे हैं, इक वेड़े नर्समा रहो दी सरकार दो तिन बंदिया थे खड़ी सी, और उसने किट साइलेंड दे जाके शिबू स्रेंड ते दो बंदे उस दे होर सी, और तो चारखन मुक्ती मोर्चा दे, उननों उसने एक क्रोड सी, साड़ी मेरी सरकार। सब्सक्राइब लेकिन इना ने क्या कि ए सानू कमाई करना एक अफसर देओ असी देखो भी ऐसी सारे तो हिंदोस्तान देविच दुनिया देविच विच अमीर आदमिया देविच गिने जाएए अब लाशा लेकि ए लोग रहे सानू थे इना लाल समा वाले लोका ने कौम दा थोड़ा कुछ निस्वार ना सी तो यह जड़ा पाई अमर्दुपाल केंदा जिसी शीदियां देन वास्ते त्यारो विलकुल गलता है विलकुल नहीं होना चाहिए तो अनू इमानदार बंदे लब के अपनी पोजिशन जड़िया पोलिटिकल पोजिशन रही है जिते जाके गलां होनिया जिते जाके सारे फैसले हुंदेन जड़ी सारे हिंदुस्तान दी पंचायत है जड़ी पंजाब दी पंचायत है वड़ी असेम्बली ओठे जाके थोड़े बंदे थोड़ी गल करना सिखी दी गल करना नियां दी गल करना तरम दी गल करना कॉंस्टिशन दी गल करना के ऐस देन सारे साड़ा हाख बनगा है ताँ फिर तुसी इतिराज कर सकते हूं और राज करूंगे इसले विच सारी जुनिया खुश होईगी जड़े भी कोई दबे कुछ ले लोग आंगे उननों महसूस होएगा भी ये साथा आफ़ा राज है ये होजी एरेंडमेंटे कर सकते हैं तो सिर देना फिर देना जुड़े वांग वांटमदै ते आपा गल कर लेया है तो गाला एक हकोमत जदो ऐसी चरचा होंबी है कि पीछले समयाद विच्च केंदर दे वेच्छे कांग्रेस दी सरकार रही, ओने केंदर दे वेच्छे पाजपाधी सरकार है. हकोमत कोई भी है उँ पैपित क्यों होंदी है क्यों नहीं नदपुरसाप दे मते नू लागू कर दी। आतवादी के कि उस पास से वालो तूर दिता जादा देखो जी ए जड़े गुण उन दे न थोड़े कौमा दे ओ कई वारी और गुण होके निपड़ जांदी है जड़ा हिंदोस्तान दी अजादी दा सेंट्रल आइडिया सी ओ ऐस ही के थे हिंदू राज स्थापत होएगा हिंदू राज दा असेंशल पॉइंट जड़ा है एक नुक्ता जड़ा है जिस दे उत्ते सारा हिंदू डम खड़ा है ओ की है ओ है जादपाती समाज जिस वेड़े अंबेड करनू इननने एक थे जादपात तोड़क मंदल बढ़या सी अपने अमरिस सर दे विचे और इननने अंबेड करनू इन्वाइड कीता के तुसी आके एक लेक्चर देओ उसने अपना लेक्चर लिखिया जिसनों महराश्करा गवर्मेंट ने उदे क्लेक्टेड वर्क्स पे विचे एनाइलेशन आफ कास्ट कहके छापिया हुए है ओ लेक्चर होन को पहला उसने विचे उसने ए भी किया कि साटेना बहुत दिक्रा होंदा है एनने हजार सालां तो साटे सानु दबया जा रहे है ते असी होने है अजादी चौने है ओ गांधी कोड़ किया ओ बंदा जाज़पाद तोड़क मंडल दा सेक्टरी सी और उसने क्या जिसने अमबेड करनों बढ़ाया सी उसने आ लेक्चर पे गिया है पढ़न वास्ते गांधी कहन दा अमबेड करता है ठीक नहीं बंदा एज़पाद नहीं होना चाहिए जाज़पाद तो बिना हिंदु तरम की है इस सेंट्रल नुक्ता है हिंदु तरम दा इननी देर से इस गल नूनी समझ दे जिननी देर तक एज़ए रोड़ा पाहुंदेन डर देन काम का एक एमें तित्र बून तरम देन डर के कम देन इनननों वी चाहिए जाज़ए जाज़ए लेन के एज हिंदु डंदा सेंट्रल आइडिया है मनुसमरिती और जाधबाती सिस्टम जाधबाती सिस्टम नू जे तोड़ दाए तर कल्दा गुरू मानक तोड़ दाए समाज दे वेचे इस दुन्या दे वेचे होड़ लोग कॉंप्रमाइज कर दे है कुछ कंसेशन लें दे है कुछ मारिजिनलाइज रें दे है जे कोई किसे बंदे ने किसे सांस्टा ने इंसिटीशन ने जाधबात नो तोड़ के दे लेख समाज बनाया जागका खालसा खालसा खालसे ने घुरू को वेん दे खालसे ने बनाया है अमरत तारी खालसे ने ता ए अधियों के लोकांदार आज की नूँ परवान है तो ताहों दे उते मनुसमृत्ती लागू करके उननों गरीव रखो अनबढ रखो जाल रखो उनना कोड़ों सेवा लें दे रो उनना कोड़ों अपना बिगारां लें दे रो इस तरह दारता है समाज ते एस समाज में आल ख खांदे कोड़े इनने बंदे होने चाहिए है जड़े के एक अलना नूँ जाके उननों समझा सकना है मैंनों अफ्सोस है के गड़े साथे कोड़े हंगे लोक उननना फैदा नहीं उठाया जा रहे है अप प्रफेसर तूंदा बर गे अपने पाई-पांठ प्रीज संग वर जब्चे दसन उनको सी थोड़ा जलवा देखिया है सिखी दा देख खाल से जवेदा इनना ने उनने एक ते जड़ा किसान एजिटेशन होई थी पिछले दिना देविचे ऊस दिफूड़ा जलवा देखिया है और देखो सी श्कीदे वास्ते किना बाहर सारे इंदर्स्ता तो इननों इस एक लंसम जोनियां चाहिए हैं बजाए इस दे के उनने इतराज करता सी सुन लिया साथे कोड़े जवाब कोई साथे कोड़े सारे जवाब अनके शाठा उनने ती है जे फर्द करो जे जड़ा प्रजाबी सुबा या जड़ा से खोम्रें साथार कफूर संग न करता से अरिछ टेंस पात्ष्टस हासाथ है संगो किसे बांड़े जब प्रफ चाहिए कोड़े जह खोम इदेऊ कर दी अर fig शन्नमाई है जो है जो एए हिंदू ऐस दे ऊकार आप्टर मुश्श पन नियस अन्धी कोशिए कर रहे हैं और अदिन आ बैसे अगे जिन्नी है श आपने मर्जी नाड़ी नो मर्जी दवा सकते हैं, आपने मर्जी नाड़ी नो मर्जी दवा सकते हैं। क्योंकि मनुखी समाज जड़ा है, उसे दे उत्ते जो सकते हैं, इसे दे उत्ते चल दें होयां, उस्टे पोख सकते हैं, किसे बड़े बड़े लोकानों प्रापतानों हैं, और हरे कादमी पोख सकते हैं। तो यह जड़े सादा फिलिस्पा है गा, यह दसंदी लोड़ है, प्वड़े वर्ग जड़ा कम है, जड़े परचार कहने उनना दा कम है, ज़े समझा अमरदपाल भी एने कुछ करना था इस दा कम है, ते ज़े समझा भी आ स्यासतों बिना कुछ भी यह ते कर सकेगा, ता इस शुकरिया गुर्थेज सींग जी थानुएर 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 थानुए watts कमेंट ज़रूर करें ताहित आपने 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 सब्सक्राइब करो फेस्ट बूक ते फॉलो करो मैंनों इजाज़त देओ तारवाट